आप सभी को जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो आज फिर सुनाते हैं लड्डू गोपाल की एक सत्य घटना, जिसको सुनकर आपके दिल में भी लड्डू गोपाल के प्रति श्रद्धा भक्ति भाव और बढ़ जाएगा। तो ये बहुत ही दर्द भरी कहानी है, आंसू नहीं रोक पाएंगे आप, इतनी दर्द भरी है। तो ये सत्य घटना मेरे साथ शेयर की है जबलपुर से मालती जी। तो मालती जी बताती हैं कि वैसे तो वो ज्वाइंट फैमिली में रहती हैं और उनके परिवार में उनकी देवरानी है, सास ससुर है और ननद भी है, सब लोग साथ में रहते हैं। और जो मालती जी है ना, वो सच में बहुत ही अच्छी है। मतलब उनकी जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है। पूजा पाठ, घर के काम धाम, व्यवहार, हर एक चीज़ में आगे हैं और सब उनसे बहुत प्यार भी करते हैं। लेकिन उसके बाद भी उनके मन में एक बहुत बड़ा दर्द है और बहुत दुखी भी रहती हैं। मतलब दुनिया में तो, दुनिया की नज़रों में तो वो बहुत मतलब खुश हैं, लेकिन अंदर से वो बहुत दुखी हैं, टूटी हुई सी हैं। तो ऐसा क्या है उनके साथ? तो वो बताती हैं कि उनकी शादी के छः साल हो गए हैं और छः साल हो गए हैं, वो सब कुछ दवाई भी करवा चुकी, सब कुछ हो गया, उसके बाद भी उनके कोई बच्चे नहीं है अभी तक। और इस सबसे ज़्यादा दुख इस बात का भी लगता है कि घर वाले भी कई बार बोलते हैं और उनकी जो देवरानी है ना, तो उनकी शादी के दूसरे साल ही देवरानी की भी, मतलब देवर जी की भी शादी हो गई थी। तो उन उसके बच्चे हैं, एक बेटा है एक बेटी है, और वो बहुत प्यार भी करती हैं। ऐसा नहीं है कि उनके बच्चे नहीं हैं तो वो प्यार नहीं करती, वो बच्चों से बहुत प्यार करती हैं और बच्चे भी जो हैं वो अपनी माँ से ज़्यादा इन इनके पास रहना पसंद करते हैं और रहते हैं। मालती जी के पास बहुत ध्यान रखती हैं वो। तो मालती जी बताती हैं कि एक दिन तो मुझे इतना बुरा लगा, इतना रोई मैं भगवान के पास जाके कि मतलब एक दिन बता रही थी कि एक दिन क्या होता है कि मैं बच्चों को शाम का खाना खिला रही थी और अपने रूम में ही ले आई थी, क्योंकि पहले तो मैं बाहर खिला रही थी, लेकिन खिलाते खिलाते पता नहीं क्या ऐसे वो हुआ कि मैं रूम में गई और बच्चे भी मेरे साथ पीछे आ गए, तो मैं वहीं पे अपने रूम में ही खाना खिलाने लगी। तो पता नहीं ऐसा क्या हुआ, आज तक कभी ऐसा मतलब मुझे महसूस नहीं हुआ, लेकिन उस दिन मुझे बहुत बुरा लगा था कि मेरे पीछे प्रीति भी आ गई। प्रीति उनकी देवरानी का नाम था। तो प्रीति भी पीछे पीछे आ गई और बच्चों का हाथ पकड़ी, दोनों बच्चों का, और ले जाने लगी। तो मैं कह रही थी, मैं उससे बोली कि प्रीति क्या कर रही है, अभी तो वो बच्चे खाना खा रहे हैं, खाना खा लेने दे फिर ले जाना। तो बड़ी तेज़ आवाज़ में कहती है कि नहीं दीदी मैं खुद खिला दूँगी, ऐसे करके बोलती है। तो मुझे बड़ा बेकार लगा कि ऐसा मैंने क्या कर दिया है कि जो ऐसे कर रही है। मुझे बड़ा दुख हुआ। मैंने अपनी सासू माँ से भी बताया कि माँ आज प्रीति ने ऐसे किया, मुझे अच्छा नहीं लगा। तो फिर वो समझाने लगी कि अरे प्री मालती ऐसा कुछ नहीं है, उसको सुलाने ले जाना रहा होगा कुछ ऐसा, मतलब माँ समझाने लगी। मेरी सासू माँ भी बहुत अच्छी है मालती, ऐसे मालती आज तक कभी किसी को गलत बोल ही नहीं सकती, इतनी प्यारी, कहते हैं ना कि जो इंसान खुद अच्छा होता है उसकी नज़र में भी सब अच्छे होते हैं, सामने से वो चाहे लोग कैसे भी हों लेकिन अच्छे इंसान को सब अच्छे ही दिखते हैं। तो ऐसे ही हाल मालती के साथ भी था। देवरानी थोड़ी वैसे स्वभाव की थी, लेकिन वो कभी उसकी बुराई नहीं बताई, कभी कुछ वो नहीं की। ऐसे अगर कभी कुछ ऐसी बात भी होती ना तो इग्नोर कर देती थी मालती और ये कह देती कोई नहीं छोटी है। और कभी कुछ ऐसी बात भी हो जाती तो कभी किसी से नहीं बताती, हमेशा यही कहती थी कि कोई नहीं, घर है परिवार है, जहाँ चार बर्तन होते हैं वहाँ थोड़ी बहुत तो खनक होती ही है, ऐसे कह के बात को टाल देती थी और कभी किसी चीज़ की किसी की भी बातों को वो नहीं करती थी, बुरा नहीं मानती थी। हमेशा सबको वह घर परिवार को लेके चलने वाली औरतों में से एक थी मालती भी। बहुत ही सभ्य, बहुत सुशील, मतलब उसकी जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम, लेकिन उसके जीवन में जो दर्द था उसको वही महसूस कर सकती थी क्योंकि उसके बच्चे नहीं थे। और ये देवरानी का भी ऐसे व्यवहार उसको और ज़्यादा खलता था। वैसे उसको ना लगे क्योंकि वो पूरे टाइम बच्चों के साथ खाना पीना सब कुछ ये करना, तो उतना वो नहीं लगती थी, लेकिन कभी-कभी ये इस तरीके की व्यवहार कर देती थी ना तो उसको बड़ा बुरा लगता था। तो जब ये एक दिन उसकी जो देवरानी थी उसने ऐसे ही किया तो वो सासू माँ से भी बताई, और फिर बाद में शाम को जब वो आरती कर रही थी, शाम को नहीं तो रात में ऐसा हुआ था, सुबह के टाइम जब भी वो भगवान के पास गई होगी और भगवान के पास हाथ जोड़ के खड़े होके कहती है कि भगवान जी ऐसा तो मैंने ऐसा कुछ नहीं किया था और उसको प्रीति को इतना बुरा लग जाता है, तो आप भी इतना नहीं कर सकते हो कि मेरी, मेरी भी गोदी भर दो, मेरी गोदी में भी कुछ दे दो। मैं ये नहीं कहती हूँ कि मुझे बेटा ही चाहिए कि बेटी ही चाहिए, कुछ भी आप दे दो, बेटा बेटी में से कुछ भी आप दे दो, मैं स्वीकार कर रही हूँ उसको, लेकिन कुछ भी मुझे दे दो भगवान, ऐसे मुझे मत रखो इतना। मैं और आपसे कुछ भी नहीं चाहती हूँ, आप किसी भी चीज़ की कमी कर दो, मैं आपको कभी वो नहीं कहूँगी, लेकिन मेरी गोदी भर दो आप, मुझे इतना दुखी मत करो। मैं भी चाहती हूँ कि मैं अपने बच्चे को गोदी में खिलाऊँ। ऐसे करके बड़ी दुखी हो जाती है और भगवान से प्रार्थना करने लगती है। इतने में क्या होता है कि एक उनकी जो काम वाली होती है, जिनको वो अम्मा कहती थी मालती, हमेशा उनको बज-, बड़ी बुजुर्ग सी थी तो हमेशा अम्मा कहती, तो वो जो अम्मा होती हैं वो उनको खड़े दरवा उनके पास भगवान के पास जब खड़े हुए देखती हैं तो वो समझ जाती हैं कि आज मालती जो है बहुत दुखी है। बहुरानी, बहुरानी हमेशा कहती थी, तो वो कहती हैं आज बड़ी बहुरानी बड़ी दुखी सी लग रही हैं। तो वो भगवान के पास ऐसी खड़ी खड़ी वो देखती रहती हैं, तो वो भी प्रार्थना करती हैं कि हे भगवान इनकी भी गोदी भर दो ना। ऐसे तो एकदम से देखती है कि अरे अम्मा खड़ी हैं, तो ऐसे दुखी हो जाती है मालती। फिर वो अम्मा ही कहती है, काम वाली ही कहती है उनसे कि बीबी जी आप ऐसे करो, बहुरानी आप ऐसे करो कि आप laddu gopal ले आओ। तो वो कहती हैं कि अम्मा laddu gopal कहाँ से लेके आऊँ मैं? तो कहती है आप कहीं से भी ले आओ, क्योंकि मैं जहाँ एक घर में और काम करती हूँ ना, उनके उनने उनकी जो वो हैं सासू माँ है, वो अपने मायके की एक बात बता रही थी कि उनके भी किसी के बच्चे नहीं हो रहे थे, तो दस साल बाद उनके बच्चे हुए। किसी पंडित ने बताया था कि लड्डू गोपाल की आप laddu gopal की सेवा करो, ज़रूर गोदी भरते हैं laddu gopal, ऐसे करके। तो वो बड़ी खुश हो जाती है मालती और उन उसको पूरा विश्वास है। जैसे जब कोई ऐसे कुछ बताता है ना तो ऐसा लगता है कि हाँ हमारे साथ भी ऐसे ही होगा, हमारी भगवान ज़रूर सुन लेंगे। तो मालती बड़ी खुश हो जाती है, अम्मा को गले से लगा लेती है और कहती है कि अम्मा मैं जल्दी से जल्दी कोशिश करूँगी कहीं से भी हो मुझे laddu gopal मिल जाए। तो वो अम्मा कहती हैं कि बड़ी बहू भैया से कहो ना अगर वो वृंदावन चले जाएं तो और अच्छा है, वहीं से ले आओ बांके बिहारी के पास से, क्योंकि वो भी ऐसी बता रही थी कि उन्होंने भी वृंदावन से ही laddu gopal मंगाए थे और एक साल के अंदर ही उसकी झोली भर गई थी, मतलब गोदी भर गई थी। और दस साल से वो सारे सब कुछ करवा चुकी थी, दवाई अवाई सब कुछ डॉक्टर के पास, सब डॉक्टर नॉर्मल कह रहे थे, उसके बाद भी कुछ भी नहीं हो पा रहा था। और जैसे ही उनके घर में laddu gopal आए, उन्होंने मतलब पंडित जी ने जो भी बताया है वैसे उन्होंने पूजा की उनके साथ और उनकी गोदी भर गई। तो बहू रानी आप भी ऐसे ही कर लो, भगवान ने चाहा तो आपकी भी सुन लेंगे भगवान, और laddu gopal तो हैं भी बहुत दयालु, मैंने सुना है, ऐसे कह के वो करती हैं। तो मालती जो थी बहुत खुश हो जाती है और ऐसे ही खुशी खुशी अपनी सासू माँ के पास जाती है और अपने हस्बैंड भी उनके ऑफिस अभी गए नहीं थे, तो हस्बैंड से भी बताती है कि सुनो ना आज अम्मा ऐसे कह रही थी, तो अगर तुमको छुट्टी हो तो चल लो वृंदावन चल लो, वहाँ से laddu gopal ले आए, हो सकता है कि भगवान सुन ले मेरी। देखो अभी तक किसी ने laddu gopal की सेवा के लिए नहीं कहा था, मैं तो पूजा करती हूँ लेकिन अपने घर में laddu gopal भी नहीं है, तो अपने घर में laddu gopal भी आ जाएंगे और भगवान अगर चाहें तो हो सकता है कुछ कर दें krapa, ऐसे कहती हैं। तो सासू माँ भी कहती हैं कि हाँ बेटा चले जाओ अगर छुट्टी है तो। और भाई जब घर में कोई दुखी होता और होता है ना तो सबको लगता है कि ऐसा क्या कर दें कि उसकी जो इच्छा है वो पूरी हो जाए, हमारे घर में खुशियाँ आ जाएं। तो मालती के बच्चे नहीं थे तो पूरा घर तो कहीं ना कहीं तो दुखी था ही, वो भले हंसते खेलते रहते थे, बोलते बताते रहते थे, लेकिन अंदर से दुख जो था वो तो था ही। तो उसके हस्बैंड भी कहते हैं कि कोई बात नहीं, छुट्टी नहीं भी होगी तो मैं ले लूँगा और चलो चलते हैं। फिर क्या होता है कि अगले हफ्ते का ही इनका प्लान बन जाता है वृंदावन जाने का। और ये वृंदावन जाते हैं, वृंदावन से laddu gopal लेते हैं वृंदावन वाले बांके बिहारी वाली गली से और फिर लड्डू गोपाल को खूब सुंदर सा श्रृंगार कर करवाते हैं मतलब उसी दुकान से और फिर बांके बिहारी के मंदिर ले जाते हैं। जैसे वो अम्मा बोली थी, अम्मा कितने सालों से काम कर रही थी बताओ। वो मालती कहती हैं कि मेरी शादी नहीं हुई थी तब से अम्मा काम कर रही थी, लेकिन कभी अम्मा के मन में ये बात आई ही नहीं। और ये समझो कि ये सब जो था ना, जब जो चीज़ होनी होती है ना तो अपने आप वो चीज़ें मतलब वो होने लगती हैं कि हाँ अब ये समय आ गया, तो किसी ना किसी माध्यम से वो पूरी होने लगती हैं। तो ऐसे ही अम्मा के माध्यम से ये चीज़ होनी थी। तो अब क्या होता है कि उनके मतलब मालती और मालती के हस्बैंड जब वहाँ जाते हैं, laddu gopal लेते हैं और बांके बिहारी के मंदिर में बांके बिहारी से उनके अच्छे से मतलब भेंट कराते हैं और laddu gopal को ले आते हैं। अब मालती तो यही समझ के उनकी पूजा कर रही थी कि जैसे कि अभी मेरे बच्चे नहीं हैं तो ये ही मेरा बेटा है, ऐसे करके खूब उनका ध्यान रखती, सुबह शाम दोपहर, मतलब एक बेटे की तरह। और उनके बच्चे भी नहीं थे तो उनको वो जो भाव आता था ना, तो उनको ऐसा लगता था कि बिल्कुल मेरा बेटा ही है। मतलब उसको इतना ध्यान रखती थी, इतना ध्यान रखती थी कि एक एक पल का उनको ऐसा लगता है अब मुस्कुरा रहा है, अब ये दुखी है, अब इसको ये चाहिए, अब इसको ये चाहिए, मतलब एक बच्चे की तरह। और भगवान की कृपा से, वो laddu gopal की कृपा से उनको एक साल के अंदर ही ये खुशखबरी मिल जाती है कि वो माँ बनने वाली हैं। अब तो मालती जी और पूरा घर इतना खुशी हो जाते हैं, इतना खुशी हो जाते हैं कि पूछो नहीं उनकी खुशी का। अब क्या होता है कि जब और कुछ महीने के बाद इनको बेटा होता है जिसका नाम ये रखते हैं माधव, क्योंकि ये कान्हा तो थे ही और कान्हा के नाम से ही वो माधव रखती है। अब वो पूरे टाइम माधव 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 में लगी रहती। अब ये जो कान्हा जी थे इनके, और जो इतना प्यार करती थी मालती जी, अब थोड़ी सा इनका जो मन है, क्योंकि बेटा हो गया था और अब इनका मन थोड़ी सा वो होने लगा, बेटे में ज़्यादा हो गया। अब भाई स्वाभाविक बात है, जब बच्चा सामने रहेगा तो वो उसी में, और पूरे टाइम छोटा है, कहीं ये करना कहीं वो करना। अब वो वैसे प्यार वो बहुत करती थी अपने कान्हा से भी, laddu gopal से बहुत प्यार करती थी, लेकिन थोड़ी बहुत उनका ध्यान वो होने लगा। अब क्या होता है, एक दिन ये जो मालती जी हैं, इनको दोपहर का जो ये भोजन बनाती थी तो ये खिलाना भूल गई। अब इनका नियम था, जब से लड्डू गोपाल इनके घर में आए थे, कान्हा इनके घर में आए थे, मालती ही भोग लगाती थी और मालती ही प्यार से खिलाती थी। ऐसे खिलाती थी लड्डू गोपाल को अपनी गोद, जैसे एक छोटे से बच्चे को अपनी गोदी में बिठा के खिलाते हैं ना, यही उनका था नियम था। रोज़ उनको गोदी में बिठालती और फिर खाना परोसती और उनको एक एक बाइट करके ऐसे जैसे एक बच्चे को खिलाते ऐसे खिलाती। अब उस दिन मालती जी ने नहीं खिलाया, भूल गई वो बच्चे के उसमें। अब इनको क्या हुआ कि इनकी सासू माँ ऐसी रख दी, बोली थी कि माँ आप खिला देना, ऐसे नहीं कि भूल गई हूँ। तो उनकी माँ जो थी, सासू माँ थी, वो नॉर्मल तरीके से जैसे थाली रखी और भगवान का भोग लगा दी, जल वो कर दी और हो गया, वो सोची खा लिए और थाली ले आई। अब क्या होता है कि इनके कन्हैया की तो आदत थी, इनके लड्डू गोपाल की, कि वो तो गोदी में ना बैठे वो खाते ही नहीं थे। मालती ने उनकी ऐसी आदत कर दी थी। अब ये भूखे रह जाते हैं, इतने इतने ऐसे थोड़ी है हमारे कन्हैया जी। यशोदा मैया इतने भाव से, इतने प्यार से खिलाती थी, तब कहीं जाके वो खाते थे। इतने नखरे थे उनके, और ऐसे ही इनके भी थे, क्योंकि मालती जी भी इनको गोदी में ही लेके खिलाती थी। अब उस दिन तो कन्हैया जी खाना ही नहीं खाए, ऐसे तो खाएंगे ही नहीं, क्योंकि उनकी जो आदत थी वो, वो उसी आदत में खाएंगे। अब क्या होता है कि रात हो जाती है। अब रात में <clears throat> मालती क्या करती है कि रात में भोग लगाती थी, दूध बादाम मतलब डाल के और दूध लगाती थी। तो दूध लगाई तो पता नहीं कैसे क्या हुआ, कैसे मालती कहती है कि मेरा ना तो धक्का लगा कुछ भी नहीं, और वो जो गिलास थी वो गिलास गिर जाती है। मतलब इसका मतलब क्या कि कन्हैया आज गुस्सा है, नहीं पीना उसको दूध, आपने मुझे दोपहर में क्यों नहीं खिलाया, मैं भूखा हूँ, नहीं पीना। अब ऐसे मतलब ये भक्त के भाव होते हैं, ये भगवान ऐसे नहीं कि मूर्ति से निकल के आपको बताएंगे कि नहीं मुझे नहीं खाना है ले जाओ, ऐसे नहीं बोलते हैं, ये भाव प्रकट होते हैं खुद। तो ऐसे ही मालती के साथ था। मालती समझ रही थी कि पता नहीं क्या हो गया आज लड्डू मेरा गुस्सा क्यों है, ऐसे करके। अब वो दोबारा भोग लगाती है, फिर उस पार नहीं गिरती गिलास, और फिर भोग लगा के उनको शयन करा के सोने आ जाती है। अब क्या होता है कि जब ये बच्चे को लेके सो, बच्चे को सुला देती है और सो जाती है। अब जो हुआ रात में पूछो मत, अब इनके सपने में एक बच्चा आता है, वो भी रोती थी, इतना क्यूट सा बच्चा, इतना प्यारा सा बच्चा कि आता है और कहता है कि आज आपने मुझे गोदी में बिठा के भोजन नहीं कराया और मैं भूखा हूँ, मुझे खाना खिलाओ, मुझे भोजन कराओ, ऐसे करके वो करती है। एक सपना था, कुछ नहीं, और उसी सपने में ऐसे वो जब ऐसे सुनती है तो उसकी नींद टूट जाती है और वो उठ के बैठ जाती है।